Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं HINDUSTAN COPPER SHARE के ऊपर। इन डिटेल में बात करेंगे तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। चलिए एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। HINDUSTAN COPPER के शेयर में अगर देखेंगे तो आज एक बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिला। सवा ग्यारह परसेंट के तेजी के साथ जो है स्टॉक 300 के लेवल के ऊपर क्लोज दिया है। लास्ट वन मंथ की अगर बात करेंगे तो स्टॉक जो है तकरीबन 9% के रिटर्न के साथ ट्रेड कर रहा है। तो आखिर इतना बड़ा तेजी आज के सेशन में हम लोगों को क्यों देखने को मिला? तो इसके पीछे जो सबसे बड़ा वजह है, जो चाइना में लगातार जो है आपको स्लो डाउन देखने को मिल रहा था। फर्स्ट टाइम 13 मंथ के बाद, यानी कि मोर देन वन ईयर के बाद फर्स्ट टाइम जो है वहाँ का जो आपको मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ होता है वो आपको यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिला। फरवरी मंथ में जो है ये आपको 49.1 आया था, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी जो है वहाँ पे एक्सपेंड किया है। फरवरी मंथ में 49.1 आया था, जो कि मार्च में जो है 50.8 का आया है। तो अब यहाँ पे जो एक्सपर्ट हैं, जो एनालिस्ट हैं, जो क्लोजली मॉनिटर करते हैं आपको ग्लोबल मार्केट को, उनका ये व्यू है जो अब जो है आपको काफ़ी स्लो डाउन के बाद चाइना का इकॉनमी जो है स्टेबलाइज हो रहा है। चाइना जो है वहाँ पे आपको मेटल का डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि काफ़ी सारी फैक्ट्रियाँ है, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो मेटल का जो है काफ़ी सारा जो इंडिया का मेटल है वो वहाँ पे कंज्यूम होता है। और इसी वजह से, इसी एंटिसिपेशन में अगर देखेंगे तो आज हम लोगों को एक बहुत ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिला। टाटा स्टील में भी एक अच्छा तेज़ी, HINDUSTAN COPPER, Welspun corporation, Vedanta, Hindalco, इन सभी स्टॉक्स में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिला। तो अब हम लोगों को इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, चलिए अब हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं, फिर टेक्निकली भी बात करेंगे। फंडामेंटल पॉइंट्स के ऊपर अगर बात करेंगे तो एक जो है आपको 29,947 करोड़ का मार्केट कैप है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर देखेंगे तो ऑलमोस्ट जो है एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा था, बट जून 2020, जून 2022 के क्वार्टर के बाद जो है यहाँ पे हम लोगों को स्लो डाउन देखने को मिला। वापस से आपको पिकअप किया दिसंबर क्वार्टर में 2022 में। अगेन जो है आपको जून और सितंबर क्वार्टर यहाँ पे कमजोर देखने को मिला, दिसंबर क्वार्टर में थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिला। अब जो है यहाँ से हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल सकता है।
ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर बात करेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है वापस से ग्रोथ पिकअप होना स्टार्ट हो चुका है। लगातार जो है आपको ग्रोथ देखने को मिला। प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में ज़रूर जो है यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोगों को ग्रोथ देखने को नहीं मिला था, बट इस बार जो है वापस से यहाँ पे ग्रोथ पिकअप होता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि कोविड की बाद जो है आपको काफ़ी स्लो डाउन देखने को मिला और इसी वजह से जो है मेटल सेक्टर में भी आपको यहाँ पे थोड़ा सा हॉल्ट हुआ था। जिस हिसाब से ग्रोथ हो रहा था उस हिसाब से जो है ग्रोथ एक्सपेंड नहीं हुआ। वापस से अब यहाँ पे मेटल सेक्टर में हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब चार्ट्स के ऊपर बात करते हैं। चार्ट में भी स्टॉक काफ़ी इंटरेस्टिंग लेवल पे ट्रेड कर रहा है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डेली चार्ट के ऊपर बात करते हैं। अगर डेली चार्ट में देखेंगे तो एक रेंज का ब्रेकआउट हुआ है। ये रेंज ऊपर की साइड में क्या था? ऊपर की साइड में स्टॉक 305 के लेवल पर रेसिस्टेंस ले रहा था। डाउन साइड में स्टॉक जो है 235 के लेवल पे सपोर्ट ले रहा था। इस रेंज में स्टॉक जो है दिसंबर मंथ से ही ट्रेड कर रहा था। अब फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है। हम लोगों को पता है जो कभी भी अगर रेंज का ब्रेकआउट होता है तो टारगेट क्या होता है? टारगेट होता है आपको रेंज का डेप्थ। तो यहाँ पे रेंज का डेप्थ है तकरीबन आपको 70 पॉइंट का, ऊपर की साइड 70 पॉइंट को प्रोजेक्ट कर सकते हैं तो 380 के आसपास का हम लोगों का टारगेट आता है। तो ये तो आपको शॉर्ट टर्म व्यू है, बट अगर हम लोग यहाँ पे लॉन्ग टर्म व्यू की बात करें, मंथली चार्ट के ऊपर अगर देखेंगे तो अप्रैल का आज फर्स्ट ट्रेडिंग सेशन था। इवन फाइनेंशियल ईयर 24-25 का भी ये जो है फर्स्ट ट्रेडिंग सेशन था। स्टॉक एक बेहतरीन लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे इमीडिएट रेसिस्टेंस है स्टॉक के लिए 325 का लेवल। अगर अप्रैल में स्टॉक इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो यहाँ पे इजीली जो है आपको नेक्स्ट वन ईयर के अंदर स्टॉक 600 के लेवल पे देखने को मिल सकता है। एक बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ जो है इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। पहला ब्रेकआउट जो है हम लोगों को इस लेवल पे देखने को मिला, 117 के लेवल पे पहला ब्रेकआउट हुआ। उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पे रीटेस्ट किया, वापस से 170 के लेवल पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया। उसके बाद जो है स्टॉक ऊपर की साइड में अभी 309 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, जस्ट बिलो रेसिस्टेंस लेवल। काफ़ी टाइम से इनफैक्ट अगर बात करेंगे लास्ट टाइम स्टॉक जो है इस लेवल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किया था 2011 के जनवरी मंथ में। यहाँ अप्रॉक्सीमेटली 13 ईयर हो चुके हैं। 13 ईयर के बाद अगर स्टॉक यहाँ पे किसी लेवल को ब्रेकआउट करता है तो उसके बाद जो है हम लोगों को एक शानदार तेजी देखने को मिल, मिलता है। लगातार हम लोग देखते आए हैं, काफ़ी सारे ऐसे केस हैं, P F C, R E C, इलेक्ट्रोकास्ट स्टील, ये सभी एक ऐसे केस हैं जहाँ पे कि आपको मल्टी बैगर रिटर्न जो है स्टॉक ने बना के दिया है जब वो मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने को मिला। तो बिल्कुल ऐसा ही स्टॉक यहाँ पे भी रैली हम लोगों को देखने को मिल सकता है। 325 के लेवल के ऊपर इस स्टॉक में एक शानदार तेजी देखने को मिल सकता है। जितने भी लोग शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड करना चाहते हैं धीरे धीरे पोजीशन को बिल्डअप करना स्टार्ट कर सकते हैं। नीचे की साइड में 274 के लेवल के नीचे अपने एसएल को प्लेस करके रख सकते हैं। इन केस अगर आपको फर्दर अपडेट चाहिए रेगुलर तो आप जो है इस चैनल को फॉलो कर लीजिए। साथ ही साथ आपको TWITTER और INSTAGRAM, TWITTER और TELEGRAM का लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे ज्वाइन कर लीजिए, आपको सारा अपडेट मिलता रहेगा। इसके साथ ही एक और स्टॉक मेटल सेक्टर का अगर देखेंगे, वेदांता के शेयर में भी हम लोगों को एक अच्छा तेजी देखने को मिला। ये स्टॉक भी काफ़ी अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे भी एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर देखेंगे ऊपर के लेवल से जो है हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट ऑलरेडी यहाँ पे देखने को मिल चुका है। स्टॉक जो है यहाँ पे एक रेंज में ट्रेड कर रहा था, उस रेंज को क्रॉस करता हुआ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अभी इस यहाँ पे इस स्टॉक में जो है मोमेंटम 290 के लेवल के ऊपर देखने को मिलेगा। जब एक बार स्टॉक इस लेवल के ऊपर निकलना स्टार्ट होगा तो यहाँ पे जो है हम लोगों को शानदार मोमेंटम देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे इस लाइन को एक्सटेंड करते हैं तो क्लियरली प्रीवियसली भी जो है स्टॉक आपको इस लेवल पे रेसिस्टेंस फेस कर चुका है। तो इस स्टॉक में भी एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है 290 के ऊपर इमीडिएटली जो है 325 और उसके ऊपर जो है 370 की तरफ स्टॉक जो है मोमेंटम कर सकता है। तो I hope आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।